पहले हम बिरयानी खाते थे बहुत शौक से, अब हम जो है आलू वाले चावल बहुत शौक से खाने लगे हैं।
अंकल से मैंने बोला है कि आप इस तरह करें कि मतलब कि ना गाय का आधा किलो गाय का कर लें और आधा किलो जो है ना वो भैंस का हमें दे दिया करें।
तो आप लोगों से एक और बात शेयर करनी कि हमारे लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी।
अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप ठीक होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे, आबाद होंगे। अभी टाइम जो है वो 10 10:30 का हो रहा है, तो Tahira को मैं छोड़ने के लिए जा रहा हूँ।
हम जा रहे हैं अम्मी के यहाँ, मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं है तो मैंने कहा मुझे छोड़ आए, मेडिसिन जो लेनी है मैं खुद ले आऊँगी, तो मुझे वहाँ छोड़ने जा रहे हैं।
गर्मी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, कल टेम्परेचर और था, इस वक्त आज और है, और अगले तकरीबन 2-3 मंथ तक इंशाल्लाह कुछ और ही हो जाएगा। बाकी कोई नहीं, मौसम तो बदलते रहते हैं, इंसान नहीं बदलने चाहिए, बाकी अल्लाह ताला करम करेगा।
बढ़ रही है, धूप बहुत ज़्यादा लग रही है।
नहीं भाई, चाबी मैं भूल गया था बाइक के अंदर ही, चलो याद रही।
हाँ जी, हम चाहते हैं कि कोई जल्दी से ले जाए इसको।
अला फाड़ ला पैसे तो 2.5 लाख रुपया ही वेख के संभाल के ले जाए।
अच्छा, मैं कोई बॉडीगार्ड नाल नहीं भेजना।
नहीं नहीं कोई मसला नहीं, आजा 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 आजा। बाइक पर जनाब हम बैठ चुके हैं और यकीन मानो गर्मी आज लग रही है, मैं भी फील कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा। बाकी कोई नहीं, अल्लाह ताला करम करे। बैठ गई
चलो जी, रास्ता काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, ये देख।
क्या
A few hours later.
ना, मैं आ गया हूँ Tahira को छोड़कर वापस, और रास्ते में खरबूजे जो थे ना वो सस्ते मिल रहे थे, तो मैंने कहा चलो अफ्तारी के लिए ये भी लेकर चलते हैं, क्योंकि कल परसों हम लेकर आए थे वो मिले थे 100 रुपये के 1 kg, तो ये मिले 50 रुपये के हिसाब से। फिर मैंने सोचा कि सस्ते मिल रहे हैं, 2 किलो ले लेते, फिर मैंने 2 किलो ले लिए। सबसे पहले तो जनाब मैं नहाया हूँ और नहा कर जनाब कपड़े चेंज किए हैं, क्योंकि पहले वाले कपड़े जो थे ना, जिस दिन हमारा डॉगी गुम हुआ था ना, तो इस मक्की के अंदर मैं उसको ढूंढता रहा हूँ, वो ना कांटों वाली एक चीज़ सी लग जाती, वो बार बार मुझे चुभ रही थी, तो इसलिए वो मैंने चेंज कर। साबुन हमारा नहाने वाला बारी होता, पता नहीं इसके अंदर क्या ऐसी चीज़ है, देख रहे हैं ये कौन ने खाया हुआ है। अब इस साबुन के अंदर ऐसी क्या चीज़ हो सकती है जो कौवे खाते हैं, मैं तो हैरान हूँ इस चीज़ से। अब देखा जाए तो ये कड़वा ही होता है, आंखों में जाए तो कितना दर्द होना शुरू हो जाता है, लेकिन कौवों को परवाह ही नहीं। शायद हो सकता है कि ये चर्बी से बनते हैं, तो इसलिए कौवे वगैरह जो है ना वो चस्का लेने के लिए चर्बी खाते हैं, जो भी है। फ़िलहाल मुझे तो यही लग रहा है कि चर्बी से बनते हैं, इसलिए कौवे और परिंदे वगैरह जो भी हैं ये खा लेते हैं।
A few hours later.
मैं आ गई हूँ वापस, तो भाई मुझे छोड़ कर गए हैं अभी थोड़ी देर पहले। तो आज हम इफ्तारी में बनाने लगे हैं चावल आलूओं वाले, क्योंकि काफ़ी दिल कर रहा है चावल खाने को। लाइट आ गई है हमारी, काफ़ी देर हो गई लाइट गया हुए तो आ गई है। तो अभी जो धनिया है, खुश्क धनिया और गरम मसाला, उसको पीस लेते हैं। आइए मेरे साथ आप भी जरा।
ओह my God, ये जनाब कल हमने इनको खुश्क किया था और आज भी ये बाहर पड़े रहे हैं, तो अब इनको ग्राइंड करके इनकी जो डब्बियाँ हैं ना, किधर हैं डब्बियाँ, ये रखी हुई हैं, इनके अंदर इसको डाल देते हैं। जी ला लेंगे।
लाओ जी सर।
सबसे पहले धनिया ग्राइंड करते हैं, आधा दबा ना डोल गई सारे साइडा तो। जी हमारे धनिया तैयार हो चुके हैं। अभी ना ट्यूबवेल चला दिया है क्योंकि पहले वाला पानी जो है ना वो निकालते हैं आगे, क्योंकि डेली ये चेंज करते हैं ताकि ये गंदा पानी जो होता है ना वो आगे निकल जाया करे। सारा बरकत जो है ना वो दूध का जो बर्तन है ना वो वॉश कर रही है।
दूध के लिए बर्तन है ये, और उन्होंने कहा था कि हमारे पास 1 किलो का बर्तन नहीं है तो आप अपने पास से ले आइएगा। तो अभी ये गिलास है, हमने ये लिया है।
इसका जनाब कोई एस्टिमेट लगाकर हमने ढाई जो है ना ये गिलास ये 1 kg के बन जाते हैं। वो हमने एस्टिमेट इसलिए लगाया कि जनाब पानी भर के हमने इसमें डालें, और ये है बोतल 1 लीटर की, तो 2.5 गिलास ये बन जाते हैं। तो यहाँ पर आती है ये 2.5 लीटर की। तो फिर जनाब हमारा काम जो है ना वो क्लियर हो गया है। आप फ़िलहाल ये ले जाते हैं गिलास और साथ में वो ले जाते हैं, उनको कहते हैं भाई ये गिलास है, इतने डालें तो एक 1 kg बनता है। आप ये गिलास अपने पास रखें और आप तसल्ली कर लीजिएगा कि कोई ऊंच नीच तो नहीं है। तो अगर ऊंच नीच हो तो आप हमें बता दीजिएगा, उतना फिर हम कर लेंगे। फ़िलहाल हमें तो ये ठीक लगा, बाकी अल्लाह ताला करम करेगा। अभी फ़िलहाल निकलते हैं।
तो आप लोगों से एक और बात शेयर करनी कि हमारे लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी। तो इंशाल्लाह आप सबको भी बहुत जल्द बता देंगे, पता चल जाएगा आप सबको भी वो खुशखबरी क्या है क्या नहीं। आगे आपसे अरशद साहब बात करेंगे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, हमारे लिए यकीन मानो बहुत ज़्यादा खुशखबरी की बात है। बाकी इंशाल्लाह अगली 1-2 वीडियो के अंदर अंदर हम आपको ना उस खुशखबरी का जो राज़ है वो फाश कर देंगे। तो इस वक्त अफ्तारी में क्या बना रहे हैं वो आप लोगों को बता दिया है। और जहाँ पर हमने दूध लगवाया हुआ है ना, मैं जा रहा हूँ वो दूध लेने के लिए। तो तब तक ताहिरा बरकत जो है ना वो चावल वगैरह थोड़ा बना लेती है, मैं दूध लेकर आता हूँ।
ਅਗਲਾ ਕਾੜ ਸਾਂ ਤੇ ਆਇਆ ਬੰਦ ਚ ਕਰਸਾਂ ਇੱਥੋਂ।
हाँ,
ਆ ਕਿੱਲਾ ਨਾਲ ਚੱਲੀ ਹੋਈ ਤੇ ਵਿੱਚ ਕਾੜ ਲਈ ਸਾਂ ਕਿੱਲਾ।
36 एकड़ यहाँ पर ज़मीन है, जो ये दो बंदे हैं वो मतलब कि बेचते हैं 8वें हिस्से पर, मतलब कि जितनी खर्चा सब मालिक करेगा जो 36 एकड़ का मालिक है। तो ये दो बंदे हैं, ये काम करते हैं उनके अंडर। तो जब ये फसल काटी जाएगी, गंदम वगैरह जो भी है, तो इसका 8वां हिस्सा जो बनेगा ना, मतलब कि अगर ये 8 मन होती है तो 1 मन जो है ना वो इनको मिलेगी गंदम। तो इस हिसाब से ये यहाँ पर काम करते हैं। अंकल जी कह रहे थे कि गाय का दूध थोड़ा सा मतलब कि पतला होता है, तो आपने भैंस का लगवाना था। मैंने बोला है कि भैंस का भाई उन्होंने नहीं दिया, उन्होंने कहा हमारे पास गाय का क्या करें, फिर मजबूरी है। तो अंकल कह रहे हैं कि मैं कल तक आपको ना पता करके देता हूँ। एक वो सामने है, वहाँ पर भी जानवर रखे हुए हैं, उसने कहा कि मैं पता करके देता हूँ, अगर उनके यहाँ हुआ तो कल आप उधर से ले जाइए। जनाब वो हवेली जहाँ से हमने दूध लेना है। अंकल जो है वो गाय का दूध निकाल रहे हैं और साथ में ये दो और भी, एक बछड़ा है और एक उसकी मामा जी भी है, और ये दो भैंसें, अगर इनका मिल जाता तो ज़बरदस्त था। ये इनके छोटे छोटे दो बच्चे भी हैं। और ये है दूध के बर्तन, जिसमें इसमें शायद भैंसों का जाता है और इनमें जाता है गाय का। और ये है हमारा। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, अंकल जी दूध लेकर आ गए माशाल्लाह। आज खालिस दूध पीने को मिलेगा मैं, बिल्कुल प्योर खालिस माशाल्लाह। दूध जनाब हमने ले लिया माशाल्लाह, और खालिस तरीन लिया है, ऐसा नहीं है कि कोई डुप्लीकेट या मिलावट वगैरह, बिल्कुल खालिस। अंकल से मैंने बोला है कि आप इस तरह करें कि मतलब कि ना गाय का आधा किलो गाय का कर लें और आधा किलो जो है ना वो भैंस का हमें दे दिया करें। तो उसने एक बोला है कि चलो मैं पूछ करना फिर बताऊंगा आप लोगों को, ऐसे मैं बता नहीं सकता क्योंकि ये मुलाजिम है, तो मालिक जो है ना वो इनके और हैं कोई, तो आज शाम को ये पूछ लेगा। अगर वो मिक्स भी मिल जाएगा ना फिर भी मतलब कि कोई टेंशन नहीं है, थोड़ा बहुत बेहतर हो जाएगा। ओ तेरा बरकत, तेरा बरकत, खालिस तरीन दुध। ए तेरा मੱਝ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਹੁੰਦਾ, ਹਕੀਕਤ ਗੱਲ।
बहुत शुक्रिया। अच्छा,
अगर तू ऐ नहीं ना पतला दुध है तो फिर मੱਝ वाला आप ले आने पतला दूध होंदा ही। अभी चावल जो है ना वो बनाने के लिए जनाब रेडी हो चुके हैं।
ज़बरदस्त है।
ਸੰਘਣਾ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਨਾ ਮੱਝ ਨਾਲ, ਉਹਦਾ ਸੰਘਣਾ ਹੀ, ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾਉਂਦਾ ਰਹੇ। ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਗੱਲ ਕਿ ਪਤਲਾ ਹੈ, ਗਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪਤਲਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ ਨਾ ਉਹ ਉਹਦੇ 'ਚ ਪਾਣੀ ਹੁੰਦਾ, क्योंकि उस का इतना तावन मैं कर सकना कि डायरैक्ट वेख लेते तेरे सामने चौक दे दी है। मैं कहा चलो इतना ही बड़ा है हमारे लिए।
चावल हमने छोड़ दिए थे, लेकिन आजकल फिर खाना शुरू कर दिए हैं, वो भी आलू वाले चावल। आजकल पर बहुत शौक चढ़ा हुआ है हमें। पहले हम बिरयानी खाते थे बहुत शौक से, अब हम जो है आलू वाले चावल बहुत शौक से खाने लगे हैं। <laughs>
अफ्तारी में जनाब अभी तकरीबन आधा पौना घंटा बाकी है, तब तक ये चावल भी तैयार हो जाएंगे और हमने खरबूजा भी लाए हैं, वो भी काटते कूटते हैं, वो भी तैयार हो जाएगा। माशाल्लाह जी माशाल्लाह जी माशाल्लाह जी, अफ्तारी हमारी हो चुकी है और इस वक्त तकरीबन 7:30 बजे का टाइम हो रहा है। और वीडियो हमने कल वाली जो है ना, जो आजकल हम एडवांस में वीडियो बना रहे हैं, वो हमने जनाब पब्लिक कर दी है। तो तारा बरकत क्या कर रही है? दूध।
मैं दूध ठंडा कर रही हूँ अपने स्विमिंग पूल में।
<laughs> हाँ जी आज
पहले दूध दिन को लेते थे तो गरम गरम करके रख लेते थे उबाल कर, तो फिर इस टाइम थोड़ा सा हल्का सा गर्म करते थे और उसको जाग लगा देते थे। आज ताज़ा दूध गर्म किया, उबाल किया अच्छी तरह से, तो अब ठंडा थोड़ा मुश्किल से होगा, क्योंकि जल्दी जितनी जल्दी इसको जाग लगाते हैं दूध को, उतनी जल्दी दही बन जाती है, नहीं तो बनती नहीं है कभी कभार लेट अगर हो जाए तो।
सही, चलो कोई नहीं। हमने ट्यूबवेल जो है ना अभी भी चलाया है और यकीन मानो इसका पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है, बहुत ही ज़्यादा ठंडा है। लेकिन गर्मी है लेकिन इसका पानी इतना ठंडा है कि बर्फ़ जो होती है ना कूलर में डाली जाए तो वो निकलता है ना पानी, वो वाला है। शायद हमें पीने के लिए ठंडे पानी की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि ये डायरेक्ट जो है ना नेचुरल ठंडा पानी हमें मुयस्सर है यहाँ पर, मुयस्सर।
Yes sir, मुझे सर।
बाइक हमने अंदर खड़ी कर दी है और वॉशिंग मशीन भी हमारी बाहर थी, वो भी हमने अंदर ही खड़ी कर दी आज। आज नहीं बल्कि कल से की है, क्योंकि तारा को डर लगा रहता है कि बाहर से कोई चीज़ लेना जा ले जाना है। मैं ठीक है जी अंदर ही खड़ी करते हैं। तो वॉशिंग मशीन भी बाकी तो हमने अंदर मतलब कि बाइक खड़ी करनी ही थी, लेकिन वॉशिंग मशीन हमने पहले ही कर दी है।
तो सही बात है।
चावल आप लोगों को दिखाई नहीं जनाब, फाइनल लुक चावलों की जनाब ये आई है, कैसी बने आप लोग ज़रूर बताइएगा। आलू वाले बनाए थे, चिकन नहीं डाला आज,
अब ये चिकन रोज़ ले ज़्यादा लानी है जाग,
बस सही है, खट्टी देना बने बस,
इन्नी क्यों लानी है?
बस ठीक है। ये जनाब खट्टा जो है ना हमने दही को लगा दिया दूध को। अब ये माशाल्लाह सुबह ना स्पेशल ज़बरदस्त वाली दही बन जाएगी। खालिस दूध की दही यकीन मानो यहाँ अगर पता चल रहा है कि क्या होती है, वहाँ तो पता नहीं पाउडर वाली दही पीते रहे, लेकिन ये खालिस दूध की जब यहाँ बनती है ना दही, ओ मज़ा ही मज़ा ही मज़ा।
चेक करें ज़्यादा ठंडा नहीं होगा।
नहीं ठीक है ये तो रख तू। और दही जो है ना वो तारा बरकत कहाँ रखती है?
आटे में
आटे में।
यहाँ पर जल्दी बन जाती है, सही बन जाती है।
हाँ आटे के अंदर रखते हैं, जल्दी बन जाती है, ज़बरदस्त बनती है। तो कुछ मेरी बहनें और भाइयाँ और मेरी जो मासियाँ ताइयाँ हैं, आंटियाँ हैं, वो जनाब जो होते हैं ना बिस्तर, उसके अंदर भी मतलब कि दही जमाने के लिए रख देती हैं, लेकिन हम आटे में रख रहे हैं।
तो और क्या आटे में सही है, बिस्तर में उठ जाए तो। मेरे पास ऐसा बर्तन भी नहीं है जो बिस्तर में रखा जाए।
हाँ
ये एक मग है, ये तो उठ सकता है ना बिस्तर में।
चलो ओके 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 ओके।
चलो जी, इस व्लॉग का हम करने लगे यहीं पर एंड। उम्मीद करते हैं आपको आजकल हमारी वीडियो अच्छी लग रही है, ये हम भी जानते हैं। बाकी थोड़ा बहुत तारीफ कर दिया करें, आपकी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। I love you too. तो ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे किसी और अच्छी सी और प्यारी सी वीडियो में। तब तक के लिए हमें दें इजाज़त। तो अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान। अपना ख्याल रखें, अपने दोस्तों का ख्याल रखें और अपनी दुआओं में हमें ज़रूर याद रखिएगा। बाकी ईद आ रही है और अपने इर्द गिर्द देखें कोई ऐसे लोग हों जो इस चीज़ का मतलब कि हकदार रखते हों, उनको मतलब कि ना ईद में ज़रूर शामिल करें, ईद की खुशियों में ज़रूर शामिल करें। बाकी जो भी होगा अल्लाह ताला बेहतर करेगा, अल्लाह ताला जो भी करता है बेहतरी के लिए ही करता है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।